तो फ्रेंड्स सीएसपी वालों के लिए आरबीआई की तरफ से एक नया Guidelines आया है और इस Guidelines में बताया गया है कि अगर आप सीएसपी के मर्चेंट हो और आप किसी कस्टमर का पैसा निकालते हो आधार से और पैसा निकालने के बाद कस्टमर के अकाउंट से पैसा कट जाता है और वो पैसा आपके अकाउंट पे आता नहीं है, या आपके वॉलेट अकाउंट पे या आपके सीएसपी अकाउंट पे, तो इस तरह के केसेस में आप क्या करोगे। आरबीआई की तरफ से ये भी बताया गया है कि ज़्यादातर ये ऐसा होता नहीं है, बट किसी तरह का अगर टेक्निकल इशू रहा तो इस तरह का केस आपको देखने को मिलता है। तो आपको अगर आप सोच रहे हो कि वो पैसा कट गया है तो वो आपके CSP अकाउंट पे आएगा, तो आप ये बहुत ही गलत सोच रहे हो, क्योंकि वो पैसा को ज़्यादातर जाने का जो नब्बे परसेंट चांस होता है वो कस्टमर के अकाउंट पे होता है और सिर्फ पाँच दस परसेंट जो चांस होता है वो होता है CSP मर्चेंट के अकाउंट पे आने का। तो इसमें आप क्या करोगे, करना है ये कि आपको सीधे आपको अपने कस्टमर को बोलना है कि भाई तू जा अपने बैंक और वहाँ पे एक एप्लीकेशन डाल के दे कि मैंने एक एपीएस से पैसा निकाला था और मेरा पैसा जो है वहाँ पे कट चुका, बट जिसने भी मेरा पैसा निकाला था उसके अकाउंट पे पैसा नहीं आया है। और कंप्लेन रजिस्टर करवाने के बाद उस कंप्लेन का को, एक कॉपी आपको भी रखना है और आपको भी अपने CSP के अंदर एक कंप्लेन का सेक्शन होता है, उसमें आप कंप्लेन आपको रजिस्टर करना है। कंप्लेन रजिस्टर करना है कि आपने किसी का पैसा निकाला था और आपका पैसा जो है कस्टमर के अकाउंट से कट चुका है बट आपके अकाउंट पे आया नहीं है। तो पाँच सात दिन बाद वो कस्टमर के अकाउंट पे वो पैसा आ जाएगा और अगर कस्टमर का दोबारा से निकालना हुआ तो आप निकाल सकते हो। तो इस तरह से इस तरह के केसेस को आप सॉल्व कर सकते हो। फ्रेंड, आज का Video सिर्फ नॉलेज के लिए था। अगर Video अच्छा लगा हो तो नीचे Video को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।